Good morning friends. कई बार आपने तीन वर्ड कई बार सुने होंगे जिन्हें आज हम डिस्कस करेंगे। The first one is gross margin, second one is net margin and third one is E B I T D A, EBITDA. Now आज हम इनको डिस्कस करेंगे और समझेंगे कि इन तीनों वर्ड्स का मीनिंग क्या है बिजनेस के सेंस में। तो चलिए वन बाय वन हम इनको लेते हैं, अब एक एग्जांपल के थ्रू इन्हें समझने का कोशिश करते हैं। तो लेट सपोज कि आप एक बिजनेस कर रहे हैं और हम वो बिजनेस करते हैं लेट सपोज चाय का, क्योंकि आजकल चाय वाले बहुत चल रहे हैं, तो हम चाय के बिजनेस के ही एक एग्जांपल लेते हैं और इसी से हम शुरू करते हैं। तो देखिए, चाय के लिए जो आपको सबसे ज़्यादा और सबसे इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट है वो है दूध, चाय पत्ती, शक्कर, और अगर आप इसमें मसाला डालते हैं तो मसाला या फिर अदरक। नाउ ये आपके मेन इंग्रेडिएंट है जो आपको चाय बनाने में काम आने वाले हैं। यहाँ हम चाय बनाना नहीं सीख रहे हैं ऑफकोर्स। अब हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से grossmargin और netmargin निकाला जाता है किसी बिजनेस का। तो लेट्स सपोज कि आपको चाय बेचने से जो रेवेन्यू आई है वो है लेट्स सपोज 1 करोड़ रुपीज़, और अब आप ये एस्टिमेट करेंगे कि आपका दूध, चाय पत्ती, शक्कर और मसाले पे कितना खर्च हुआ, यानी कि उन सामान पे, उन आइटम्स पे जो उस बिजनेस के लिए डायरेक्टली ज़रूरी है, यानी कि डायरेक्ट कॉस्ट आपकी कितनी है उस प्रोडक्ट के लिए जो आप, जो आपके बिजनेस के लिए ज़रूरी है, जो आपका बिजनेस सेल कर रहा है, उस प्रोडक्ट पे डायरेक्टली कितना खर्चा हुआ ये आप निकालेंगे और उसे हम बोलते हैं डायरेक्ट कॉस्ट। और जब आप इसे निकालते हैं उसमें आपको केवल वही लेना है जो आप उस प्रोडक्ट पे डायरेक्टली खर्च कर रहे हो, जैसे कि दूध हो गया, चाय पत्ती हो गई, शक्कर हो गया, मसाला हो गया। और अगर आपने कोई एक पर्सन डेडिकेटेड उस चीज़ के लिए रखा है, क्योंकि आपको रखना ही रहेगा, तो उस पर्सन की सैलरी भी आपको यहाँ पे इंक्लूड करनी है और इन सब का खर्चा मिला करके आपको यहाँ से रिड्यूस करना है। तो लेट सपोज इन सब का खर्चा मिला करके आपका आता है 40 लैक्स, तो यहाँ पे आप कमा रहे हो 60 लैक्स। अब इसे हम बोलते हैं ग्रॉस प्रॉफिट, और इसे ही जब ग्रॉस प्रॉफिट को हम डिवाइड करते हैं रेवेन्यू से, वो हो जाता है हमारा मार्जिन। और कौन सा मार्जिन? Gross margin. ग्रॉस यानी कि सकल, यानी कि ये पूरा नेट नहीं है, यानी कि हमारा पास पूरा नहीं आया है, हमने ये कच्चा कच्चा निकाला है कि इतना हमारा बच जाता है 60 लाख।
अब अगर हम इसको थोड़ा और समझें कि grossmargin के बाद हमारे कुछ एक्सपेंडिचर्स होते हैं। अब हमने यहाँ पे grossmargin निकाल लिया, जिसे हम बोल सकते हैं सॉरी ग्रॉस प्रॉफिट हमने निकाल लिया। अब जो ग्रॉस प्रॉफिट है उसमें से हमें कुछ खर्चे निकालने होंगे, जैसे कि आपने अगर अपनी प्रॉपर्टी रेंट पे ले रखी है, यानी कि जहाँ से आप चाय बेचते हैं, अगर वो दुकान आपकी, वो शॉप अगर आपकी रेंटेड है तो आपको रेंट देना पड़ेगा, आपको इलेक्ट्रिसिटी का एक्सपेंस देना पड़ेगा। हो सकता है कि आप चूँकि शॉप कर रहे हो तो वहाँ पे आपको कुछ टैक्सेस भी देने पड़े सरकार को, फॉर द पार्किंग, फॉर, तो कई सारे टैक्सेस भी होते हैं जो सरकार आपसे लेती है। तो अगर आपको कोई म्यूनसिपल टैक्सेस देने पड़े तो वो हो गए, या इस तरीके के सारे एक्सपेंडिचर जो उस प्रोडक्ट से रिलेटेड नहीं है बट आपको इनकर करने पड़ रहे हैं टू रन द बिजनेस, यानी कि अगर आपको बिजनेस चलाना है तो ये एक्सपेंडिचर आपको करने पड़ेंगे, बट यहाँ पे ये प्रोडक्ट से डायरेक्टली लिंक नहीं है। अब आप कहोगे कि सर हमको अगर चाय बेचनी है तो हमको रेंट तो देना ही पड़ेगा, तो ये प्रोडक्ट से रिलेटेड हुआ? नहीं, प्रोडक्ट से डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है। आप ये नहीं बता सकते कि एक कप चाय के लिए आपने कितना रेंट दिया, ऑफकोर्स आप ये नहीं बता पाओगे, बट आप ये बता सकते हो कि एक कप चाय के लिए हम कितना दूध यूज़ लेते हैं, कितना हम आ, चाय पत्ती यूज़ लेते हैं, कितना शक्कर लेते हैं, बट आप एक कप चाय के लिए रेंट का अमाउंट नहीं बता पाओगे। इसके अलावा भी और भी बहुत सारे हैं। अगर चूँकि आपकी रेवेन्यू जैसे वन करोड़ है तो आपके जीएसटी के अंदर भी आते हैं, तो जीएसटी वगैरह के ऊपर जो आपने खर्चा किया, यानी कि आपने जो अकाउंट, जीएसटी नहीं आएगा ऑफकोर्स, क्योंकि जीएसटी एक खर्चा नहीं है, ये एक तरीके का टैक्स है। तो अगर आपने यहाँ पे, यहाँ पे जैसे आप जीएसटी वगैरह करते हो तो अगर आपका अकाउंटेंट का खर्चा कोई है तो वो आ जाएगा। इस तरीके से जो भी खर्चे हैं जो आपके डायरेक्टली उस प्रोडक्ट से लिंक नहीं है, लेकिन वो सारे खर्चे बिजनेस को चलाने के लिए तो ज़रूरी है, तो उन सारे खर्चों को हम यहाँ पे रिड्यूस करते हैं और ये आ जाते हैं नेट प्रॉफिट। और जब नेट प्रॉफिट को हम डिवाइड करते हैं, net profit divide by revenue, तो वो कहलाता है Net margin. I hope यहाँ तक एवरीथिंग is clear. Now अब हम बात करते हैं ebitda की। नाउ ये क्या होता है? तो देखिए हमने समझा कि यहाँ पे कुछ हमारा रेवेन्यू होता है और उसके बाद में हमारा कुछ एक्सपेंडिचर्स होते हैं, जो कि कई सारे एक्सपेंडिचर हमारे यहाँ पे होते हैं। तो उन सभी एक्सपेंडिचर को जब हम माइनस करते हैं तो हमारे यहाँ पे क्या आ जाता है, हमारे यहाँ पे नेट प्रॉफिट आ जाता है। ठीक है, अब इस नेट प्रॉफिट में अगर मैं कहूँ कि कुछ एक्सपेंडिचर आपको माइनस नहीं करने हैं, यानी कि इस एक्सपेंडिचर में आपने सारे एक्सपेंडिचर माइनस किए, आपने जितने भी एक्सपेंडिचर थे जो भी आपके बिजनेस को रन करने के लिए ज़रूरी थे वो सारे आपने यहाँ पे माइनस किए, आपने यहाँ से हटाए, बट आपको कुछ एक्सपेंडिचर यहाँ पे नहीं हटाने हैं। वो कौन कौन से एक्सपेंडिचर है? तो ऐसे टोटल चार एक्सपेंडिचर है जिनको हम नहीं हटाते हैं। वो चार एक्सपेंडिचर कौन कौन से हैं उनको हम समझते हैं। सबसे पहला आता है आई का मतलब इंटरेस्ट, टी का मतलब है टैक्स, डी का मतलब है डेप्रीशिएशन एंड ए का मतलब है अमोर्टाइजेशन।
नाउ ये क्या होता है और इन सबको हम समझते हैं वन बाय वन। तो देखिए इंटरेस्ट तो आप सबको पता है, अगर आपने बिजनेस के लिए लोन लिया है और अगर आप उस लोन को जब लेते हैं तो उसके ऊपर आपको कुछ इंटरेस्ट देना पड़ता है, तो वो हो गया इंटरेस्ट। सिंपल है, कोई इसमें ज़्यादा नहीं है। यहाँ पे टैक्स, कौन सा टैक्स की बात हो रही है, यहाँ पे टैक्स हो रहा है इनकम टैक्स। देखिए जीएसटी कभी भी बिजनेस का खर्चा नहीं होता है, क्योंकि जीएसटी आपके पास रिफंड आ जाता है और जीएसटी एक्चुअल में पे किया जाता है बाय the customer, ठीक है। तो जीएसटी कभी भी बिजनेस के लिए खर्चा नहीं होता है। मतलब अगर सौ रुपये की चीज़ पे आप अठारह परसेंट जी एस टी दे रहे हो तो आप कस्टमर से एक सौ अठारह रुपये लेते हो, तो इसीलिए अट्ठारह रुपये आपका खर्चा नहीं होता है, क्योंकि आपने केवल कस्टमर से लिया और गवर्नमेंट को दिया, इसीलिए जीएसटी को खर्चा नहीं मानते हैं। बट इनकम टैक्स एक, एक एक्सपेंडिचर होता है, तो इनकम टैक्स आपको यहाँ पे लेना है। नाउ उसके बाद आता है डेप्रिसिएशन और अमोर्टाइजेशन। इन्हें हम थोड़ा समझते हैं क्योंकि ये नॉर्मल, आपको नॉर्मल जो शॉप्स होते हैं, नॉर्मल जो हमारा व्यवहार होता है, अकाउंटिंग व्यवहार, उसमें ये देखने को नहीं मिलते हैं। Now depreciation और अमोर्टाइजेशन क्या होता है, तो देखिए आपने यहाँ पे डिसाइड किया था चाय का बिजनेस का। अब इसको थोड़ा सा हम बढ़ाते हैं और मान लीजिए कि आपने यहाँ पे कुछ फर्नीचर्स खरीदा, आपकी काफ़ी अच्छी शॉप है, जिसे हम बोल सकते हैं एक कैफ़े टाइप में आपका एक बहुत अच्छा शॉप है, वहाँ आपने फर्नीचर लगाया, आपने एसी लगाया और आपने और भी जैसे कि लाइक सपोर्ट आपने बिलिंग के लिए कंप्यूटर लगाए हुए हैं। तो इस तरीके की आपने कई सारी एसेट्स परचेज की हुई है, एसेट्स जो आपको बिजनेस में काम आ रही है, ठीक है। हो सकता है अपने इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें, अगर आपने होम डिलीवरी अगर आप करते हो तो हो सकता है आपने एक मोटरसाइकिल भी ली हुई है, ठीक है। सो इस तरीके की कई सारी एसेट्स हो सकती है जो आपके बिजनेस में काम आ रही हो। नाउ अब ये बिजनेस जब, अब ये एसेट जब आपने खरीदी होगी वो होगी लेट सपोज टू लैक्स की सारी एसेट्स, एक बार के लिए मान लेते हैं। अब, अब आप इस टू लैक्स को, दो लाख को खर्चे में नहीं ले जा सकते। क्यों नहीं ले जा सकते? क्योंकि ये दो लाख आपके एक साथ यूज नहीं आए हैं। ये क्या होगा, ये धीरे धीरे यूज आएंगे, यानी कि फर्नीचर आपका चार पाँच साल यूज आएगा, आपका एसी चार पाँच साल यूज आएगा, आपका मोटरसाइकिल चार पाँच साल यूज आएगा। बट ये दो लाख तो आपने आ, मतलब दो लाख तो आपने वे किए हैं, आपने कहीं ना कहीं उन पैसों को लगाया है। तो और, और ये फर्नीचर जो है वो भी कहीं ना कहीं घिस रहा है, वो भी कहीं ना कहीं उसकी वैल्यू भी कम हो रही है। तो ऐसे में क्या होता है कि एक सर्टेन परसेंटेज निकाल लिया जाता है कि हम हर साल इतने परसेंटेज जो है वो अपना खर्चा मान लेंगे। यानी कि आपने मान लिया कि ये सारे एसेट्स जो है वो मान लेते हैं कि पाँच साल चलेंगे, इसलिए हम हर साल फोर्टी फोर्टी थाउजेंड अपना एक्सपेंडिचर मान लेंगे, ठीक है। तो इसीलिए आप क्या करते हो, ये जो फोर्टी थाउजेंड है इसे चार्ज करते हो एज ए डेप्रीशिएशन, ठीक है। Now as a depreciation आप बताते हो कि भाई ये हमारा डेप्रीशिएशन है जो कि हम प्रॉफिट से चार्ज करेंगे। Now amortisation क्या होता है, तो अमोर्टाइजेशन होता है डेप्रीशिएशन से भी बड़ा। नाउ ये क्या होता है इसे समझते हैं। Let suppose कि ये जो एसेट्स है, ये तो एसेट्स हो गई फिजिकल एसेट्स, ठीक है। अब आपने कुछ ऐसे एसेट्स ली है जो फिजिकल एसेट्स नहीं है, जैसे मान लीजिए आपने एक एडवर्टाइजमेंट का एक्सपेंडिचर करवाया, ठीक है, एडवर्टाइजमेंट का एक्सपेंडिचर करवाया। अब ये एडवर्टाइजमेंट का एक्सपेंडिचर मान लीजिए कि दो करोड़ रुपए का था। अब इस एक बार आपने जो एडवर्टाइजमेंट का एक्सपेंडिचर करवाया, लेट सपोज आपने दो करोड़ पे किए टू द सलमान खान, और किस लिए पे किए कि अब से आपके हर एक आउटलेट पे सलमान खान की फ़ोटो रहेगी, उसके बदले में आपने उसको दो करोड़ पे किए। अब ये दो करोड़ जो आपने पे किए हैं सलमान खान को, और लेट सपोज वो पे किए हैं पाँच साल के लिए, तो ऐसे में आप पाँच साल तक उस चीज़ को यूज़ कर सकते हो। तो ये आपके पास एक इनटेंजिबल एसेट आ गई, यानी कि जिसे आप देख नहीं सकते, बट ये आपके पास एक एसेट है, आप सलमान खान की फ़ोटो पाँच साल तक यूज़ कर सकते हो। तो अगर जब आप उसको धीरे धीरे डेप्रिशिएट करते हो, धीरे धीरे जब इसको पी एंड एल में लेके जाते हो, तो उसे कहते हैं अमोर्टाइजेशन। आई होप ये चारों चीज़ें क्लियर है। तो जैसे ही आप रेवेन्यू में से सारे एक्सपेंडिचर माइनस कर दोगे तो ये आ जाएगा प्रॉफिट। इसमें आप वापस से ऐड कर सकते हो ये चारों चीज़ें, interest, tax, depreciation and amortisation. इन चारों को निकाल लिया और ये आ गया आपका E B I T D A, EBITDA. Now ये बताता क्या है, क्योंकि ज़रूरी ये है कि ये निकाला क्यों जाता है। मतलब तो देखिए, इससे एक बिजनेसमैन या एक इन्वेस्टर ये देखना चाहता है कि अगर पूरा पैसा मेरा लगा हुआ हो, अगर पूरा पैसा लगा हुआ हो, यानी कि कंप्लीट मनी अगर मेरा ही लगा हुआ हो, तो वो कितना रेवेन्यू जनरेट करके मुझे देगा, ठीक है। अब मान लीजिए कि आपने लोन नहीं ले रखा हो, मान लीजिए कि है ना, तो उसमें आपके पास कितना पैसा आएगा, क्योंकि देखिए डेप्रिसिएशन भी एक तरीके का खर्चा है ऑफकोर्स, बट वो एक्चुअल खर्चा नहीं है, मतलब आपके पास एक्चुअल में नहीं जा रहा है पैसा, आपने बिजनेस में एसेट लगाई थी उसको आप डेप्रिशिएट कर रहे हो, तो इसीलिए वो डेप्रिसिएशन हम लगाते हैं टू जस्ट टू कि पता लगाने के लिए कि हमारा एक्चुअल में प्रॉफिट कितना हुआ है, यानी कि आ, हम ये ना माने कि भाई हमारा प्रॉफिट थोड़ा बढ़ा चढ़ा करके हो रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं हमें चार पाँच साल बाद वो एसेट्स वापस लानी पड़ेगी, तो इसीलिए ये ebitda कैलकुलेट किया जाता है। आई होप आपको ये Video काफ़ी अच्छा लगा हो, समझ में आया हो। तो आज का Video बस इतना ही। Thank you very much for listening us. Have a good day, bye.